Hello, welcome to Shabnam Ki Recipies. आप सब कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आज हम Chicken Kabab की रेसिपी लेकर आए हैं, जिसे आप किसी भी चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं। हम इसे दही की चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं। दोस्तों, आपसे मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे प्रेस करें और ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। चलिए चलते हैं Chicken Kabab की रेसिपी की तरफ। हमें इन तमाम चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। आइए देख लेते हैं इनकी क्वांटिटी को। यहाँ पे हमने लिया है एक कटोरी कटा हुआ हरा धनिया, एक टेबलस्पून प्याज का पेस्ट, एक कटोरी भर के तली हुई प्याज, एक टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट, एक टेबलस्पून अदरक का पेस्ट, एक टीस्पून हरी मिर्ची का पेस्ट। मसालों में हमने लिया है दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून Garam masala powder, एक टीस्पून काली मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून भुना कुटा धनिया, नमक टेस्ट के हिसाब से। और यहाँ पे हमने लिया है 500 ग्राम Chicken का कीमा। यहाँ पर हमने 500 ग्राम Chicken का कीमा लिया है। इसे धोकर हमने अच्छे से नितार लिया है। अब हम इसमें एक टेबलस्पून प्याज का पेस्ट डालेंगे। एक कटोरी भर के हम यहाँ पे तली हुई प्याज डालेंगे। एक कटोरी कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। सूखे मसालों को डालेंगे। यहाँ पे हमने दो टेबलस्पून बेसन लिया है, इसे भी इसमें डाल देंगे। सभी चीज़ों को हमने कीमे में डाल दिया है। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मसलते हुए कीमे में हमें मिला लेना है। जितना मसल मसल कर हम इन तमाम चीज़ों को आपस में मिलाएंगे, हमारे कबाब उतने ही टेस्टी बनेंगे। देखिए, हमने इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। हमने इन तमाम चीज़ों को लगभग पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से मसल कर मिला लिया है। हमारा कीमा कबाब बनाने के लिए रेडी है। आइए अब हम इसके कबाब बना लेते हैं। आप जो इसका शेप रखना चाहते हैं उस शेप में आप इन्हें बना सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने इन्हें राउंड शेप में बना लिया है। हमने ट्रे को पहले से ही ऑयल से ग्रीस करके रखा है। इसी तरह हम तमाम कबाबों को बनाकर इस ट्रे पे रखते जाएंगे।
हमने एक कटोरी में पानी लिया है और इस पानी में हाथ को डुबोकर हम कबाब बनाते जाएंगे ताकि हमें कबाब बनाने में आसानी हो। इससे हमारे हाथों पे कीमा चिपकेगा नहीं। हमारे कबाब तैयार हैं। आइए अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। हमने तेल को गरम कर लिया है। आइए अब हम इसमें कबाब डालते जाएंगे। हमें गैस के फ्लेम को लो पे रखना है ताकि हमारे कबाब अंदर तक अच्छे से पक जाएं। एक साइड से हम इन्हें लगभग पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। आइए अब हम इन्हें पलट लेते हैं। हमने कीमा और तमाम चीज़ों को जो अच्छे से मसल कर मिला लिया था, उसके वजह से हमारे कबाब पलटते वक्त बिल्कुल टूटेंगे नहीं। इन्हें पलटने के बाद दूसरी तरफ से हमें इन्हें चार मिनट के लिए पका लेना है। इसी तरह हम तमाम कबाबों को फ्राई करके निकाल लेते हैं। चार मिनट हो चुके हैं, हमारे कबाब अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। अब हम इन्हें दही की चटनी के साथ सर्व करेंगे। आप इन Chicken Kabab को बर्गर बन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगली ऐसी किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।